शायद आदिल खान और राखी सावन की किस्मत में हमेशा सात रहना ही लिखा है घर में ना सही तो जेल में अब खबर ही आ रही है कि मुंबई पुलीस ने राखी सावन के खिलाफ अरेस्वारन जारी कर लिया है मुंबई पुलीस पर निशाना ताना के उन्होंने कोई भी जानकारी नहीं की और आदिल को बाहिजद बरी रिया कर दिया। राखी का ये बयान सुनने के बाद मुंबई की पुलीस बहुत जादा एक्टिव हो गई और वो आदिल का मुबाईल ढूनने में लग गई। पुलीस ने अदिल के मुबाईल का पता लगा लिया उसके लास्ट मुबाईल की लोकेशन राखी सावन के घर से निकी। संबाई पुलिस का कहना है कि आदिल खान दूरानी को जेल जाने के बाद भी आदिल खान का मोबाईल एक दिन पूरा यूज होता रहा अब सवाल ये उठ रहा है कि आदिल खान के जेल जाने के बाद आदिल खान का मोबाईल कौन यूज कर रहा था राकी सावन के घर से आगे सेड, I feel sad, I feel sad, हाँ, इंक्वारी नहीं करी, कुछ नहीं करी, मेरे बैंक स्टेटमेंट जो मेरा पैसा लिया, वो भी आपने इंक्वारी नहीं करी, और शिवरा पूलिस सेशन, हाँ लगोने कुछ नहीं किया, पुलिस तर जुन के ने लाई, लेकिन, अभी भी मुझे मैसूर पुलिस पर विश्वास है, कहीं एक होप, I cross my finger, कहीं एक होप है, मैसूर पुलिस, ACP, DCP, उसकी बातों में मत आओ, बातों में मत आ, उसका फोन ढूंड़ो, तो हमारी जंद्रियां बच जाएगी, वरना हमारी वीडियो वाई, यहां की पुलिस मुंबही, वाश्यवरा की बुलिस पर तो उसको छोड़ दिया, क्यों छोड़ा, क्या दिया, ऐसा को लॉलिपॉप, यह ऐसा क्या दिया, अब यह तो अंडरस्टेंडिंग की बात है, I feel sad, I feel sad, जो मेरा पैसा लिया, वो भी आपने इंक्वारी नहीं करी, और शिवरा पुलिस स्वेशन, आप लोब क्या कहना है इस पूरी न्यूस के बारे में, आप हमें बता है नीचे कॉमेंट बॉक्स में, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शियर करें, मोर अपडेट के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, थैंक्स फ़र वाचिंग